अच्छा नहीं हुई। बोलो अच्छे होंगे नहीं हुई?
पतले छोटे छोटे पतला आटा का लगा को।
अब ये फ़र्स्ट बार बनी थी सबका फ़र्स्ट बार को बरोबर ही। हाँ? तो गाइस मेरे हाथ में है चने की दाल, जिससे कि मैं बनाने जा रही हूँ ओबिट। ओबिट या वोबट I don't know exactly तो इससे मैं वो obbattu बनाने जा रहे, जाने वाली हूँ। जो कि नॉन मुस्लिम्स की फेस्टिवल स्पेशल डिश है according to me if I am not wrong तो ये स्पेशली उगादी के दिन मनाया जाता है। तो कल उगादी थी, मैं ये वीडियो आज अपलोड कर रही हूँ। कल ही आ, मैंने ये डिश बनाई हुई थी। तो इसे अच्छे से मैं दो तीन बार वॉश करके इसे टू थ्री विज़ल के लिए अच्छे से मैं you know boil कर लूँगी। उसके बाद मैं दूसरी प्रिपरेशन यहाँ पर करने जा रही हूँ। आप इसमें सिर्फ़ चने की दाल ही डाल सकते हैं। If not चने की दाल प्लस जो भी आप दाल नॉर्मली बनाते हैं, तूर की दाल, वो भी ऐड कर सकते हैं। मैंने एक वीडियो भी देखी थी, प्लस मुझे एक नॉन मुस्लिम मेरे फ्रेंड है, उनको भी मैंने पूछा था तो दोनों ने अलग तरीका बताया था जो मुझे इजी और अच्छा लगा, मैंने वो पिक कर लिया। दोनों का थोड़ा थोड़ा मिक्स करके मैं बना रही हूँ। तो मैंने यहाँ you know चने की दाल बॉईल करने अच्छे से रख दी है। उसके बाद हम लोग प्रिपेयर करने वाले हैं अपना डो। इसके लिए चाहिए हमें आटा, सूजी और सोडा, देन थोड़ी सी हल्दी। उसके बाद मैं लूँगी थोड़ा सा ऑयल। तो पहले से आटे को अच्छे से आप छान लीजिए इस तरह। थोड़ा सा इसमें सोडा डालिए, सिर्फ थोड़ा सा आपके अकॉर्डिंग। मैंने यहाँ पे आटा सिर्फ टू थ्री हंड्रेड ग्राम मैंने यहाँ पे लिया है। आई थिंक आपको कम लग रहा है क्योंकि मैंने पतीला जो है वो बढ़ा लिया है इसलिए। और थोड़ी सी मैं हाफ टेबल स्पून भी नहीं, हाफ टेबल स्पून से थोड़ा कम यहाँ पर मैं हल्दी डाल रही हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पर डालूँगी हंड्रेड ग्राम जितनी सूजी। आपको अगर सिर्फ मैदे की बनाना चाहते हैं तो सिर्फ मैदे का भी बना बना सकते हैं डो। इफ़ नॉट अगर आपको you know सूजी डालकर भी बनाना है तो इसकी भी बहुत अच्छी बनती है। आप अपने हिसाब से ज़रूर से इसे देखिए कैसे आपको अच्छा लगेगा, वैसे आप इसे बना लीजिए। इसमें थोड़ा सा मैं you know अभी ऑयल मिला मिलाऊँगी। उसके बाद अच्छे से इसे मिक्स कर कर मैं थोड़ा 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 करके गूंदने वाली हूँ। इस आटे को बहुत ज़्यादा घट मत बना लीजिए, आटा बहुत ही स्मूथ और ऐसा होना चाहिए कि वो आपके हाथ को लगना चाहिए, जो कि बेसिक इसकी टिप है। तो मैं यहाँ पे थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसे अच्छे से डो को आ, सेट कर कर मैंने रख दिया है। आ, तो इसके साथ ही साथ और एक टिप भी थी, अगर आप एडिशनली इसमें खोपरा जो है कोकोनट ग्रेन कर कर अगर आप इसमें डालना चाहते हैं, जो भी हम उसका बना रहे हैं, जो अंदर फिलिंग है उसमें डालना चाहते हैं तो बना सकते हैं। इफ़ नॉट आप सिर्फ जो है शुगर शुगर या गुड़ से भी बना सकते हैं। ये रही दूसरी टिप। पता नहीं मैं क्या क्या बोल रही हूँ। तो दो तीन विजल्स आ गई है यहाँ, तब तक मैं आप सबके साथ बातें करते हुए मैं ये, मैंने ये वीडियो बनाया था, लेकिन क्या हुआ बीच में बैकग्राउंड साउंड बहुत आ रहे थे, इसलिए मैंने वॉइस ओवर कर दिया है। अच्छे से मैंने आपको जो बताया था ना चिपचिपा आटा, वैसे मैंने इसमें यहाँ बना लिया है। तो हमारी ऑलमोस्ट जो है दाल भी पककर आई थिंक बॉयल हो गई अच्छे से। आ, तो इस तरह से बनाकर डो को अच्छे से नीट कर कर आप साइड में रख दीजिए। आटा गूंदने के बाद मैं जो भी दाल बॉयल करके रखी हूँ उसका सारा पानी you know निकाल कर आ, उसे थोड़ी देर फाइव मिनट्स के लिए हमें you know air out होने के लिए छोड़ना चाहिए, जिससे कि वो थोड़ी ड्राई हो जाए। उसके बाद आपको चीनी चाहिए तो चीनी, इफ़ नॉट आप गुड़ से भी बना सकते हैं, वो इसमें आपके टेस्ट के अनुसार आप मिक्स कर लीजिए। आपको जितना भी टेस्टी लगे उतना मिक्स करके अच्छे से ग्रेन कर लीजिए। मैंने जब बनाया था तब थोड़ा मुझे लगा कि थोड़ा पतला हो गया है, लेकिन मैंने इसे थोड़ी देर फाइव मिनट्स के लिए ओपन एयर में रखा। आ, फिर थोड़ा अगेन मैंने इसे you know पकाया, जिससे कि ये सूखा हो जाए और ड्राई हो जाए। तो हमारा आटा भी अच्छे से रेस्ट हो गया है। One and one and half hour I think हो गया। तब तक मैंने अपना डिनर भी प्रिपेयर कर लिया है। इसे अच्छे से आप और एक बार अच्छे से आप मल लीजिए तेल डालकर। अगर आपको आपके पास घी अवेलेबल है तो ज़्यादा घी में बनाइए। घी में बहुत सारे लोग बनाते हैं, लेकिन मैं अभी रिफाइंड ऑयल यूज़ कर रही हूँ। उसके बाद मैंने एक पेपर कट करके जो भी हमारा you know रोटी का मांडा होता है उस पर मैंने रख लिया है। अच्छे से तेल डाल कर इसे नीट कर रही हूँ। अब छोटी छोटी टिक्कियाँ बना लिए। मैं मैंने क्या गलती की थी, मैंने जो आटे की क्वांटिटी होती है वो थोड़ी ज़्यादा ले ली थी और स्टफिंग मैंने बहुत कम ली थी। और लेकिन आ, मुझे बनाने के बाद पता चला कि आटे की क्वांटिटी थोड़ी कम ही होनी चाहिए और स्टफिंग बहुत ज़्यादा होनी चाहिए और बहुत ज़्यादा पतला होना चाहिए। मेरा ये फ़र्स्ट टाइम था तो मैं ये टिप्स फॉलो नहीं कर पाई। अगर आप बना रहे हैं तो डेफिनेटली ये टिप्स ज़रूर फॉलो कीजिए। हाथ से थोड़ा you know रोटी का शेप देते हुए आप पतला कर लीजिए। इसमें आपको जितनी स्टफिंग डालनी है वो डालिए और इसे अच्छे से क्लोज़ कर लीजिए। क्लोज़ करने के बाद अपने हाथ से ही इसे शेप देते जाइए। उसके बाद जो है।
थोड़ा अगर आपको कॉर्नर्स में ऐसा लगे कि नहीं मोटा है, तब आप बेलन की मदद लेकर अच्छे से तब आप सिर्फ कॉर्नर्स में कर सकते हैं। और मेन टिप ये है कि तवे पे जो है अच्छा सा ढेर सारा तेल डाल कर रखिए ऑलरेडी गर्म होने के लिए। ये मेरी मेन टिप रहेगी। और मीडियम फ्लेम पर रख कर इसे अच्छे से at least two to two to three minutes तक पकाइए। बहुत अच्छा सा टेस्ट आया था इसका, लेकिन इसमें बहुत ज़्यादा बना सकते थे लेकिन मैंने एज I said बहुत ज़्यादा आटे की क्वांटिटी ले ली थी, इसलिए थोड़े बहुत आ, मैंने कम हो गए। जितना मैंने आटा बनाया था उसमें सिर्फ मैंने at least twelve to thirteen बनाए थे, लेकिन अगर हम थोड़े पतले बनाते तो एटलीस्ट ट्वेंटी हो सकते थे। आ, तो इसी तरह मैंने बनाया है। सारे बना दिए हैं। जितना आटा मैंने लिया था आई थिंक उसमें करीब दस बने थे। आप हालत तो मेरी देख ही सकते हैं, ऐसी हो गई है, लेकिन टाइम लगता है। अगर आपको ऐसी चीज़ें खाने का शौक़ है तो डेफिनेटली बनाकर खा सकते हैं। अभी मैं ऊपर जा रही हूँ मम्मी को पूछने के लिए कैसे लगी, तो चलिए चलते हैं पूछते
ಯಾವ್ದಲ್ಲಿ तेल
हैं। रिफाइंड रिफाइंड ऑयल।
माउस के पत्ते को तेल डाल को पकना को
वो इसका कवर था। मुँह अच्छा नहीं हुई। बोलो अच्छे हुई कि नहीं हुई?
पतले छोटे छोटे पतला आटा कला को।
अब ये फ़र्स्ट बार बनी थी सबका फ़र्स्ट बार को बरोबर ही। हाँ?
खाली आटे में
आटा सोजी।
मरकिन का आटा। सोजी कई में डालिए सो
मरकिन के आटा में हम्म।
कला को। ये मीठा ज़्यादा।
मीठा ज़्यादा हो गया। बट में अच्छे ही टेस्ट।
आई
खाने वाले भी खाना नहीं।
अब क्या करते पहली बार ले लगा दिए दिल तोड़ना नहीं ना। अच्छे ही गाना।
हम्म।
अच्छे ही।